नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। आरटीआई के तहत मिली एक जानकारी में बताया गया है कि मुख्यमंत्री सहायता मुख्य कोष में कुल जमा 130 करोड़ रुपए में से 31 करोड़ रुपए ही खर्च किए जा सके हैं। वहीं प्रदेश के उच्च व तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने कहा कि मराठवाड़ा विश्वविद्यालय में 60 करोड़ रुपए के खर्च का ब्यौरा नहीं होने की बात सामने आई है। उधर ठाणे में एक आरोपी तांत्रिक ने संतानविहीन दंपति को झांसे में लेकर खुद महिला के साथ दुष्कर्म किया। इस बीच उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने कहा कि अवधि पूरा होने के बावजूद राज्य में डेढ़ सौ पौने दो करोड़ लोगों ने टीके की दूसरी खुराक नहीं ली है, जबकि कोरोना का टीका भरपूर मात्रा में उपलब्ध है। इसके अलावा पुणे में ई चालान ऑनलाइन थमाने पर एक कार चालक ने यातायात महिला पुलिस सिपाही के साथ अभद्रता की। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
आरटीआई के तहत मिली एक जानकारी हैरान करने वाली है। बताया गया कि लोगों की मदद के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले मुख्यमंत्री सहायता मुख्य कोष में कुल जमा 130 करोड़ रुपए में से 31 करोड़ रुपए ही खर्च किए जा सके हैं। सबसे ज्यादा 22 करोड़ रुपए लोगों के इलाज के लिए दिए गए। इसके अलावा प्राकृतिक दुर्घटनाओं में मारे गए लोगों और दुर्घटनाओं में जान गंवाने वाले लोगों के परिजनों को 9 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद दी गई। मुख्यमंत्री सचिवालय सहायता कोष प्रकोष्ठ से जमा राशि, खर्च और बची राशि के बारे में सूचना के अधिकार कानून के तहत जानकारी मांगी गई थी। जवाब में बताया गया कि 28 नवंबर 2019 से अब तक कोष में कुल 130 करोड़ रुपए जमा किए गए। इस राशि में से 4,932 जरूरतमंद लोगों को इलाज के लिए 22 करोड़ रुपए दिए गए, जबकि प्राकृतिक आपदा और दुर्घटना के 33 मामलों में 28 नवंबर 2019 से 30 सितंबर 2021 के बीच लोगों को आर्थिक सहायता दी गई। कोष के जरिए रोजाना औसतन 8 लोगों को मदद मिल रही है। इस राशि के अधिकतम उपयोग की सलाह देते हुए कहा गया कि इलाज में जरूरतमंदों की मदद के लिए मुख्यमंत्री सहायता कोष का और इस्तेमाल किया जाना चाहिए। प्रदेश के उच्च व तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने औरंगाबाद के डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर मराठवाड़ा विश्वविद्यालय में साल 2016 तक हुई करीब 127 करोड़ रुपए की आर्थिक अनियमितता की रिपोर्ट के बारे में राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को अवगत कराया है। सामंत ने कहा कि मराठवाड़ा विश्वविद्यालय में निश्चित रूप से अनियमितता हुई है। सामंत ने कहा कि जांच रिपोर्ट में विश्वविद्यालय में 60 करोड़ रुपए के खर्च का ब्यौरा नहीं होने की बात सामने आई। इस जांच में 65 करोड़ रुपए की अनियमितता पाई गई। ऐसे कुल मिलाकर 125 से 127 करोड़ रुपए की अनियमितता हुई है।
सामंत ने कहा कि मराठवाड़ा विश्वविद्यालय में साल 2016 तक हुई अनियमितता की जांच रिपोर्ट साल 2017 में पूर्व की भाजपा सरकार के पास आ गई थी। भाजपा सरकार को उसी समय इस अनियमितता के बारे में तत्कालीन राज्यपाल सी विद्यासागर राव के संज्ञान में लाकर कार्रवाई करनी चाहिए थी, लेकिन मुझे नहीं पता कि तत्कालीन भाजपा सरकार ने साल 2019 तक आखिर कोई कदम क्यों नहीं उठाया। सामंत ने कहा कि नई सरकार बनने के बाद कोरोना संकट के दौरान मराठवाड़ा विश्वविद्यालय में हुए अनियमितता की जांच संबंधी फाइल मेरे पास नहीं आई थी। मेरे पास पाँच से छह दिन पहले यह फाइल आई। एक आरोपी तांत्रिक ने संतानविहीन दंपति को साल 2015 में अपने सामने पांच बार यौन संबंध बनाने की सलाह दी थी। इस दौरान एक बार तांत्रिक ने खुद महिला के साथ दुष्कर्म किया। दरअसल ठाणे के इस दंपति का विवाह साल 2013 में हुआ था। शादी के दो साल बाद भी उन्हें संतान नहीं हुई। इसके बाद दंपति के एक परिचित ने उन्हें आरोपी तांत्रिक के पास जाने के लिए कहा और परिचित ने उन्हें एक रस्म का पालन करने को भी कहा था, जिसके तहत उन्हें तांत्रिक के सामने ही संबंध बनाने के लिए कहा जाएगा। लेकिन इस रस्म के बीच एक दिन तांत्रिक ने महिला के साथ दुष्कर्म किया, जिसके बाद पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज करवाई गई। बॉम्बे हाईकोर्ट ने संतान पैदा करने का झांसा देकर विवाहित महिला से दुष्कर्म करने वाले इस तांत्रिक के कारावास की सजा को कायम रखा है। हाईकोर्ट ने कहा कि किसी पर आंख बंद कर अंधविश्वास करना इस तरह के मामलों की मुख्य वजह होती है। इसी के चलते महिला ने इस मामले में असामान्य व्यवहार किया। थाने कोर्ट ने इस मामले में आरोपी को दोषी ठहराते हुए भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर व जादू टोना व अघोरी प्रथा प्रतिबंधित कानून के तहत दोषी ठहराते हुए 10 साल के कारावास की सजा सुनाई थी, जिसके खिलाफ आरोपी योगेश कुपेकर ने हाईकोर्ट में अपील की थी। उप मुख्यमंत्री अजीत पवार ने कहा कि अवधि पूरा होने के बावजूद राज्य में डेढ़ से पौने दो करोड़ लोगों ने टीके की दूसरी खुराक नहीं ली है, जबकि कोरोना का टीका भरपूर मात्रा में उपलब्ध है। ऐसे में सरकार ने प्रशासन को लोगों के अधूरे टीकाकरण को पूरा करने के निर्देश दिए गए। प्रशासन को कहा गया कि दूसरा टीका लगवाने के लिए लोगों को समझाया जाए कि यदि उन्होंने टीकाकरण पूरा नहीं किया तो उनकी गतिविधियों के लिए मुश्किल पैदा हो सकती है। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि ओमिक्रॉन के प्रसार और उसकी घातकता को लेकर अलग-अलग राय सामने आ रही है, इसीलिए केंद्र सरकार और विश्व स्वास्थ्य संगठन को इस बारे में दिशा निर्देश जारी करना चाहिए। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि ओमिक्रॉन के खतरे के मद्देनजर देश भर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर हवाई सेवाएं बंद करने का फैसला केंद्र सरकार को करना चाहिए। केंद्र सरकार को अंतर्राष्ट्रीय हवाई सेवाओं पर रोक लगाने के लिए देशों को चिन्हित करना चाहिए। उन्होंने कहा कि यदि राज्य सरकार मुंबई में अंतर्राष्ट्रीय हवाई उड़ानों पर रोक लगाने का निर्णय लेती है तो उससे कुछ फायदा नहीं होगा, क्योंकि विदेश से आने वाले कई लोग जिन राज्यों में पाबंदी नहीं है वहां पर उतरते हैं, फिर वहां से घरेलू विमानों से मुंबई पहुंचते हैं।
पुणे में बकाया जुर्माना भरने के लिए रुके बिना आगे बढ़ जाने वाले कार चालक पर महिला पुलिस सिपाही ने बारह सौ रुपए का ई चालान ऑनलाइन पकड़ाया तो कार चालक ने यातायात महिला पुलिस सिपाही को ही धमकी दी। वो जब भागने लगा तो उसे रोकने के लिए यह कर्मचारी कार में बैठ गई। उसके बाद भी कार न रोकते हुए उसे घुमाया। विश्रांतवाड़ी पुलिस अंततः उस युवक को गिरफ्तार कर लिया गया। कार चालक का नाम वैभव जंगम है। यह घटना येरवड़ा स्थित चंद्रमा चौक पर हुई। इस मामले में यातायात विभाग की महिला पुलिस सिपाही ने विश्रांतवाड़ी पुलिस थाने में इसकी शिकायत दर्ज की। शिकायतकर्ता चंद्रमा चौक पर अपनी ड्यूटी निभा रही थी। चौक से जाने वाले कार का फोटो निकालकर उसने ई चालान मशीन में डाली तो उसे दिखा कर कि उस पर 600 का जुर्माना है, इसीलिए शिकायतकर्ता ने गाड़ी साइड में लेने को कहा। कार चालक ने कार नहीं रोकी और आगे निकल गया, इसलिए शिकायतकर्ता ने वाहन पर मोटर वाहन कानून एक सौ चौरासी चौबीस बाय दो एक सौ सतहत्तर के तहत बारह सौ रुपए का जुर्माना लगाया। यह मैसेज कार चालक के मोबाइल पर गया तो वो वापस आया और उसने गाली गलौज करना शुरू कर दिया। उसने महिला पुलिस से बदतमीजी से बात की और कहा कि तुझे किसने मेरी गाड़ी का चालान काटने का अधिकार दिया और किस वजह से यह चालान काटा है, वो बता। उस पर महिला पुलिस ने कहा कि आपकी कोई शिकायत है तो यातायात विभाग में जाकर शिकायत दर्ज करवाएं। उस पर उसने कहा कि मैं जुर्माने की रकम तुमसे ही लूंगा, मैं हार्ट पेशेंट हूं और मुझे कुछ हुआ तो उसकी जिम्मेदार तुम ही होगी। ऐसा कहते हुए वो भागने लगा। बाद में पुलिस ने वैभव जंगम को गिरफ्तार कर लिया।
उत्तर प्रदेश विधानसभा की सरगर्मियां बढ़ गई है और इसके साथ ही बढ़ गई है राजनीतिक अदावत। अयोध्या के बाद वहां श्री कृष्ण जन्मभूमि विवाद को लेकर ताल ठोंके जा रहे हैं। अब भाजपा सांसद हरनाथ सिंह यादव ने राज्यसभा में मथुरा का श्री कृष्ण जन्मभूमि विवाद उठाया है। वहीं राज्यसभा में प्रश्नकाल के दौरान केंद्रीय राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा कि भारत 2022 के अंत तक गगनयान से पहले दो मानव रहित मिशन अंतरिक्ष में भेजेगा। भारत की योजना 2030 तक एक अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करने की है, जो अपनी तरह का एक अनोखा स्टेशन होगा। इस बीच लोकसभा में शून्यकाल के दौरान स्पीकर ओम बिरला ने अनूठी पहल करते हुए आधी आबादी को पहले अवसर देने की घोषणा की है। साथ ही कहा कि भविष्य में भी महिलाओं को मुद्दे उठाने और पूरक प्रश्न पूछने के मामले में अधिक अवसर दिए जाएंगे। उधर एक साल से अधिक समय से जारी किसान आंदोलन खत्म होने के बाद टीकरी और सिंधु बॉर्डर से किसानों की घर वापसी शुरू हो गई है। सैकड़ों किसान घर के लिए रवाना हो गए हैं। इसके अलावा हेलीकॉप्टर हादसे को लेकर अब कई बातें सामने आ रही हैं। एक अधिकारी के अनुसार विमान हादसा होने से पहले पायलट की ओर से कोई संकट कॉल नहीं की गई थी। देश की इन बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
यूपी विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा सांसद हरनाथ सिंह यादव ने राज्यसभा में मथुरा का श्रीकृष्ण जन्म भूमि विवाद उठाया। शून्यकाल के दौरान उन्होंने मांग रखी कि उपासना स्थल विशेष उपबंध अधिनियम उन्नीस को असंवैधानिक करार दिया जाए। उन्होंने कहा कि यह कानून किसी भी उपासना स्थल को परिवर्तित करने से प्रतिबंधित करता है। उपासना स्थलों का वही स्वरूप बनाए रखता है जो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में था। सिंह ने कहा कि किसी कानून में ऐसा प्रावधान संविधान में दिए समानता के अधिकार और प्रस्तावना में उल्लेखित धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन करता है। यादव ने कहा, किसी कानून ने अयोध्या की राम जन्मभूमि को अपवाद माना, लेकिन बाकी सभी धर्म स्थलों के कानूनी विवाद खत्म करार दिए। इस प्रकार कानून के जरिए भगवान राम और भगवान कृष्ण के बीच भी भेदभाव किया गया है, जबकि दोनों ही भगवान विष्णु के अवतार हैं। वहीं विपक्ष के सांसदों ने शून्यकाल में यह विवाद उठाने पर आपत्ति जताई। वहीं राष्ट्रीय औषधि शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान संशोधन विधेयक 2021 को राज्यसभा से ध्वनिमत से पारित हो गया। इससे देश के छह संस्थानों को राष्ट्रीय महत्व के संस्थान का दर्जा मिलने का रास्ता साफ होगा। इसके साथ ही फार्मा के क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा मिलेगा। यह विधेयक देश में फार्मा उद्योग को संजीवनी प्रदान करेगा। भारत 2022 के अंत तक गगनयान से पहले दो मानव रहित मिशन अंतरिक्ष में भेजेगा। राज्यसभा में प्रश्नकाल के दौरान पूछे गए सवालों के जवाब में केंद्रीय राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने यह जानकारी दी। सिंह ने कहा कि भारत की योजना 2030 तक एक अंतरिक्ष स्टेशन स्थापित करने की है, जो अपनी तरह का अनोखा स्टेशन होगा। मानव रहित मिशन पूरी तरह रोबोटिक होंगे। इनमें से एक अगले साल की शुरुआत और दूसरे मिशन को साल के अंत तक भेजा जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की उपलब्धियों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि गगनयान के साथ ही शुक्र मिशन और सौर मिशन और चंद्रयान के लिए भी काम जारी है। कोविड महामारी के कारण विभिन्न मिशन में देरी हुई, लेकिन अब इसके लिए तैयारियां तेजी से शुरू हो गई हैं और चंद्रयान के अगले साल भेजे जाने की योजना है। आईआईवीईवी मिशन के लिए 500 से ज्यादा प्रतिष्ठान शामिल हैं। इसके लिए कई रिसर्च मॉड्यूल बनाए गए हैं। इसमें भारत में निर्मित रिसर्च मॉड्यूल भी शामिल है। बता दें कि गगनयान भारतीय मानवयुक्त अंतरिक्ष यान है। अंतरिक्ष कैप्सूल तीन लोगों को ले जाने के लिए तैयार किया गया है। अपनी पहली मानवयुक्त मिशन में यह तीन दशमलव सात टन का कैप्सूल तीन व्यक्ति दल के साथ सात दिनों के लिए 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी की परिक्रमा करेंगे। लेडीज फर्स्ट की बातें होती तो हैं, लेकिन असली धरातल पर दिखती नहीं। इसी मिथ को तोड़ने का काम किया खुद स्पीकर ओम बिरला ने। लोकसभा में शून्यकाल के दौरान उन्होंने अनूठी पहल करते हुए नई मिसाल कायम की। पहली बार शून्यकाल में हिस्सेदारी करने वालों की आधी आबादी की हिस्सेदारी करीब 50 फीसदी रही। इस दौरान बासठ सदस्यों ने बात रखी, जिनमें उनतीस महिलाएं थीं। स्पीकर ने भविष्य में भी महिलाओं को मुद्दे उठाने और पूरक प्रश्न पूछने के मामले में अधिक अवसर देने की घोषणा की।
शून्यकाल शुरू होते ही स्पीकर ने कहा कि वह लेडीज फर्स्ट की नीति अपनाएंगे। उन्होंने कहा कि वह शून्यकाल में अधिक से अधिक सदस्यों को बोलने का अवसर देते हैं, यह सिलसिला जारी रहेगा, मगर अब इसमें महिला सांसदों को प्राथमिकता मिलेगी। स्पीकर ने उड़ीसा के अस्का संसदीय सीट की सांसद पमीला बिशोई को न सिर्फ बोलने के लिए प्रेरित किया, बल्कि एक बार उन्हें नोट भी तैयार करार दिया। बहुत कम पढ़ी लिखी बिशोई सिर्फ उड़िया भाषा जानने के कारण बोलने में संकोच करती थी। स्पीकर ने कहा कि प्रेरित करने के बाद बिशोई अब शून्यकाल में लगातार जनहित से जुड़े विषय उठा रही हैं। स्पीकर ने इस दौरान ये भी बताया कि प्रमीला स्वयं सहायता समूह के जरिए हजारों महिलाओं को रोजगार भी देती है। किसानों की मांगे पूरा करने में सरकार के वादे के बाद एक साल से अधिक समय से जारी किसान आंदोलन अब खत्म हो गया है। संयुक्त किसान मोर्चे के आंदोलन खत्म करने के ऐलान के बाद टिकरी और सिंधु बॉर्डर से किसानों की घर वापसी शुरू हो गई है। संयुक्त किसान मोर्चे के धरना वापस लेने के फैसले की जानकारी मिलने के बाद पिछले एक साल से टिकरी सीमा पर डेरा डाले सैकड़ों किसान घर के लिए रवाना हो गए। हालांकि संयुक्त किसान मोर्चा ने ऐलान किया कि वो 11 दिसंबर को जश्न मनाने के बाद घर वापस जाएंगे। रिपोर्ट के अनुसार किसानों के पहले जत्थे में घर लौटने वाले पठानकोट, अमृतसर, तरनतारन, गुरदासपुर, होशियारपुर और फिरोजपुर जैसे दूरदराज के स्थानों के थे, जबकि उनमें से अधिकांश ने आज सुबह जल्दी वापस जाने के लिए अपना सामान पैक किया। जब मंच से आंदोलन खत्म करने का ऐलान किया गया तो मुख्य प्रदर्शन स्थल पर किसानों ने जीत का जश्न मनाया और मंच पर डांस भी किया। कुछ किसानों ने कहा कि कल केंद्र द्वारा हमारी सभी मांगों को स्वीकार करने के बाद अब हम आज घर वापस जाने के बारे में आश्वस्त थे, इसीलिए हमने पैकिंग कर ली थी। कुछ किसानों ने पहले ही अपने ट्रैक्टरों को कृषि उद्देश्यों के लिए गांव वापस भेज दिया था और उनके ट्रेलर सीमा पर खड़े थे, इसीलिए वो भी ट्रेलरों को घर वापस ले जाने के लिए यहां ट्रैक्टर लाए। तमिलनाडु के कुन्नूर में बुधवार को हुए हेलीकॉप्टर हादसे में chief of defence staff general Bipin Rawat, उनकी पत्नी मधुलिका रावत और 11 अन्य कर्मियों का निधन हो गया था। गुरुवार को सभी के पार्थिव शरीर दिल्ली लाए गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और शीर्ष सैन्य अफसरों ने पालम हवाई अड्डे पर पहुंचकर सभी को श्रद्धांजलि दी। Chief of defence staff general Bipin Rawat का हेलीकॉप्टर तमिलनाडु के कुन्नूर में खराब मौसम की ही वजह से दुर्घटनाग्रस्त होने की आशंका जताई गई है। विशेष सूत्रों का कहना है कि विमान हादसा होने से पहले पायलट की ओर से कोई संकट कॉल नहीं किया गया था। पायलट ने सुलूर एटीसी को रेडियो संदेश दिया था और बताया था कि उन्होंने वेलिंगटन हेलीपैड पर उतरने के लिए उतरना शुरू कर दिया है। यह लैंडिंग से पहले सात आठ मिनट का था। वहीं एक अधिकारी ने बताया कि किसी भी वीआईपी फ्लाइट से पहले यह प्रोटोकॉल होता ही है। नीलगिरी में मौसम की स्थिति का आंकलन करने के लिए प्रोटोकॉल के तहत मार्ग की जांच के लिए वायुसेना के दो छोटे हेलीकॉप्टर भेजे गए थे, लेकिन हम यकीन के साथ यह नहीं कह सकते कि हेलीकॉप्टर वेलिंगटन हेलीपैड पर उतरे या बिना लैंडिंग के लौट आए।
वैश्विक पटल में चीन आज फिर सुर्खियों में है। एक तरफ उसके ऊपर पश्चिमी प्रांत में अल्पसंख्यक समुदायों और उइगर मुसलमानों को अभियान के तहत खत्म करने का इल्जाम लगा है, तो दूसरी तरफ अमेरिका स्थित एक निजी साइबर सुरक्षा कंपनी ने एक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि चीन के सरकार प्रायोजित हैकर्स दक्षिण पूर्व एशिया में सरकार और निजी क्षेत्र के संगठनों को व्यापक रूप से निशाना बना रही है। वहीं शोक में डूबे भारत को भी उसने औकात दिखाने की बात कही है। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के हेलीकॉप्टर हादसे को चीन ने भारतीय सेना की खामी करार दिया है। उसने दावा किया है कि रावत के निधन से भारतीय सेना को आधुनिक बनाने के मिशन को भारी झटका लगा है। इस बीच कोरोना को लेकर खबर यह है कि दो बूस्टर डोज ले चुके सिंगापुर के दो नागरिकों की ओमिक्रॉन वेरिएंट की शुरुआती रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। तो उधर दक्षिणी मैक्सिको में एक बेकाबू ट्रक ने भीड़ वाली सड़क पर लोगों को रौंद दिया। इस हादसे में अभी तक तिरपन लोगों की मौत हो गई है, वहीं पचास से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अमेरिका के बाद ब्रिटेन की एक ट्रिब्यूनल ने खुलासा किया कि पश्चिमी प्रांत में अल्पसंख्यक समुदायों और उइगर मुसलमानों को चीन एक अभियान के तहत खत्म करना चाहता है। शिनजियांग प्रांत में इस उइगर मुसलमानों की आबादी रहती है। यह चीन से अलग होना चाहते हैं, जबकि चीन किसी भी हाल में यह हिस्सा नहीं छोड़ना चाहता। यही कारण है कि विरोध करने वालों पर चीनी सैनिक हर तरह के जुल्म करते हैं। हालांकि चीन इन आरोपों से हमेशा इनकार करता रहा है। ट्रिब्यूनल के पैनल ने साफ कहा कि शिनजियांग इलाके में उइगरों को साजिशन खत्म किए जाने के लिए उनकी आबादी रोकने की कोशिशों के सबूत मिले हैं। चीनी सरकार इस प्रांत में जबरन जन्म पर पाबंदी लगा रही है, जो एक प्रकार का नरसंहार है। चीनी सरकार ने पश्चिमी प्रांत शिनजियांग में नरसंहार, अल्पसंख्यकों के खिलाफ अत्याचार और मानवता के खिलाफ अपराध किया। ट्रिब्यूनल के पैनल ने साफ कहा कि शिनजियांग प्रांत में उइगरों को साजिशन खत्म करने के लिए उनकी आबादी पर हमला किया जा रहा है और जनसंख्या रोकने की कोशिशों के सबूत मिले हैं। लंदन स्थित नागरिक स्वतंत्रता के अधिकारों के लिए बने उइगर ट्रिब्यूनल ने यह खुलासा किया। एक मामले में फैसला देते हुए ट्रिब्यूनल ने इस उइगर समेत मुसलमानों के दूसरे समुदाय के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय अपराध करार दिया है और चीन को दोषी ठहराया है।
अमेरिका स्थित एक निजी साइबर सुरक्षा कंपनी ने एक रिपोर्ट जारी करते हुए बताया कि चीन की सरकार प्रायोजित हैकर्स दक्षिण पूर्व एशिया में सरकार और निजी क्षेत्र के संगठनों को व्यापक रूप से निशाना बना रहे हैं। इनमें बुनियादी ढांचे के विकास की परियोजनाओं पर बीजिंग के साथ करीबी रूप से संलिप्त संगठन भी शामिल है। साथ ही ऐसे देश जो दक्षिण चीन सागर पर दावा जता रहे हैं, वो भी हैकरों के निशाने पर रहे। चेतावनी के अनुसार हैकर्स के खास निशाने पर थाईलैंड का प्रधानमंत्री कार्यालय और सेना, इंडोनेशिया, फिलीपींस की नौसेनाएं, वियतनाम की नेशनल असेंबली और उसकी कम्युनिस्ट पार्टी का केंद्रीय कार्यालय तथा मलेशिया का रक्षा मंत्रालय है। ये सभी देश दक्षिण चीन सागर पर अपना दावा जताते हैं। हैकरों ने फनी ड्रीम और चिनोक्सी जैसे सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर इन्हें निशाना बनाया है। ये सॉफ्टवेयर सार्वजनिक रूप से उपलब्ध नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि चीन के सरकार प्रायोजित कई समूह इसका इस्तेमाल करते हैं। चीन के विदेश मंत्रालय ने सभी इन आरोपों पर जवाब नहीं दिया है। चीनी प्राधिकारियों ने हमेशा से हैकिंग को सरकार द्वारा समर्थन दिए जाने से लगातार इनकार किया है और इसके बजाय उनका कहना है कि चीन खुद साइबर हमलों का प्रमुख निशाना है। भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के हेलीकॉप्टर हादसे को चीन ने भारतीय सेना की खामी करार दिया। उसने दावा किया कि रावत के निधन से भारतीय सेना को आधुनिक बनाने के मिशन को भारी झटका लगा है। यही नहीं, उसने जनरल रावत को चीन विरोधी करार दिया। वहां के ग्लोबल टाइम्स ने विश्लेषकों के हवाले से दावा किया कि दुर्घटना के सभी संभावित कारण रूसी मूल के हेलीकॉप्टर के बजाय मानवीय कारकों की ओर इशारा करते हैं। हालांकि भारतीय सेना कई प्रकार के हेलीकॉप्टरों का संचालन करती है, जिसमें घरेलू रूप से विकसित हेलीकॉप्टर, दूसरे देशों से ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी से भारत में बनाए गए हेलीकॉप्टर, अमेरिका और रूस से खरीदे गए हेलीकॉप्टर शामिल है। इस कारण हेलीकॉप्टर में लॉजिस्टिक सपोर्ट और मेंटेनेंस की समस्या होगी। कारण यह है कि भारतीय सैनिक अक्सर मानक संचालन प्रक्रियाओं और नियमों का पालन नहीं करते। चीन की सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी ने भारतीय सेना के खिलाफ यह आरोप ऐसे समय पर मढ़े हैं जब खुद उनके कमांडर अक्साई चीन में पड़ रही भीषण ठंड का मुकाबला नहीं कर पा रहे और दम तोड़ रहे हैं। बूस्टर डोज ले चुके सिंगापुर के दो नागरिकों की ओमिक्रॉन वेरिएंट की शुरुआती रिपोर्ट पॉजिटिव आई। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि हवाई अड्डे पर परीक्षण के दौरान एक 24 वर्षीय युवती की शुरुआती रिपोर्ट में ओमिक्रॉन की पुष्टि हुई। वहीं 6 दिसंबर को जर्मनी से लौटे एक यात्री में भी ओमिक्रॉन मिला है। इस व्यक्ति ने भी कोविड 19 टीके की तीसरी खुराक ले ली थी। सिंगापुर के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि पूरी दुनिया में ओमिक्रॉन वेरिएंट के संक्रमण को देखकर आशंका जताई जा रही है कि देश में भी ओमिक्रॉन के अन्य मामले सामने आ सकते हैं। मंत्रालय की ओर से जारी बयान में बताया गया कि ओमिक्रॉन के लक्षण सामने आने के बाद दोनों संक्रमितों को राष्ट्रीय संक्रामक रोग केंद्र में रखा गया है, जहां उनका उपचार किया जा रहा है। वहीं उनके संपर्क में आने वाले लोगों को 10 दिन तक आइसोलेशन में रखा जाएगा।
यहाँ यह जान लेना जरूरी है कि सिंगापुर दुनिया के सबसे अच्छे टीकाकरण अभियान वाले देशों में से एक है। यहाँ सत्तासी प्रतिशत लोगों का पूरी तरह से टीकाकरण किया जा चुका है। वहीं करीब उनतीस प्रतिशत लोगों को बूस्टर डोज भी लगाया जा चुका है। सरकार जल्द ही पाँच से ग्यारह साल के बच्चों के लिए भी कोरोना की खुराक शुरू करने जा रही है। दवा निर्माता कंपनियों की ओर से कहा गया था कि कोरोना वैक्सीनेशन की तीसरी खुराक लेने वाले लोग दो खुराक लेने वालों की तुलना में ओमिक्रॉन को 25 प्रतिशत ज्यादा तक निष्क्रिय कर सकते हैं। दक्षिणी मेक्सिको में एक बेकाबू ट्रक ने भीड़ वाली सड़क पर लोगों को रौंद दिया। इस हादसे में अभी तक तिरपन लोगों की मौत हो गई, वहीं पचास से ज्यादा लोग घायल हो गए। घायलों को नजदीकी अस्पतालों में भर्ती करवाया जा रहा है। यह दर्दनाक हादसा चियापास राज्य की राजधानी जाने वाली सड़क पर हुआ। प्राप्त जानकारी के मुताबिक मालवाहक ट्रक जैसे ही पुल पर चढ़ा कि ड्राइवर ने अपना नियंत्रण खो दिया, जिससे सड़क किनारे चल रहे लोगों को रौंदते हुए डिवाइडर से जा टकराया। बताया जा रहा है कि मृतकों की संख्या बढ़ भी सकती थी। चियापास राज्य नागरिक सुरक्षा कार्यालय के प्रमुख लुइस मैनुअल मोरन ने बताया कि मरने वाले और घायलों में ज्यादातर मध्य अमेरिका के अप्रवासी हैं। हालांकि उनकी राष्ट्रीयता की अभी पुष्टि नहीं हुई है। मोरोना ने बताया कि बचे हुए लोगों में से कुछ ने कहा कि वो पड़ोसी देश ग्वाटेमाला से हैं। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ट्रक इंसानों के भारी वजन के कारण पलट गया और जैसे ही वाहन उसके ऊपर से गिरा वह स्टील के पैदल पुल से जा टकराया। गौरतलब है कि हाल ही में मैक्सिकन अधिकारियों ने प्रवासियों को अमेरिकी सीमा की ओर बड़े समूहों में जाने से रोका था, लेकिन प्रवासी तस्करी का गुप्त और अवैध प्रवाह जारी है। माना जा रहा है कि इस वाहन में मानव तस्करी जैसा ही मामला हो सकता है, जिसके चलते वाहन चालक तेजी से भागने की फिराक में रहा होगा।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।